दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके channel education for better tomorrow में। आज हम आपको बताने जा रहे हैं O S S C document verification date extended, इसके बारे में। आशा करते हैं आप सभी स्वस्थ होंगे और कोविड गाइडलाइंस का पालन कर रहे होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का notification. उससे पहले चैनल पे जो नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर ले, ऐसे ही अपडेट भरी इन्फॉर्मेशन भरी वीडियोज पाते रहने के लिए, हमारे साथ जुड़े रहने के लिए। आप लोगों के लिए हम एकदम वेरीफाइड इन्फॉर्मेशन लाते हैं, जो कि आपको कहीं से भी फेक इन्फॉर्मेशन मिल रहा है उसको ट्रिगर करने के लिए, उसको बाईपास करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि हम पहले खुद ऑफिशियल वेबसाइट से सारे notification को चेकआउट करते हैं, कंफर्मेशन लेते हैं, उसके बाद हम कोई भी इंफॉर्मेशन अपने फैमिली मेम्बर्स को शेयर करते हैं। आप सभी हमारे फैमिली मेम्बर्स हैं, चैनल को सब्सक्राइब करिए, हमारे साथ जुड़िए ऐसे ही अपडेट भरी इन्फॉर्मेशन भरी वीडियोज़ पाते रहने के लिए। चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ऑल notification पे क्लिक करिए, जिससे आपको कोई भी इन्फॉर्मेशन स्किप ना हो जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना टाइम गवाए आज का notification. Government of Orissa health and family welfare department के द्वारा आज एक notification जारी किया गया सात छः दो हज़ार इक्कीस को। ये joint secretary to the government Sumitra Senapati के द्वारा जारी किया गया है। To the director nursing Orissa. इसमें सब्जेक्ट है extension of date of verification of original documents and validation of biodata for the post of nursing officer. ये जो पुराना डेट था उसमें एक्सटेंशन के रिगार्डिंग ये जो नोटिस आया है आज का, इसमें बताया गया है inviting the reference to the subject cited above, I am to say that it was decided vide meeting, जो बीस पाँच दो हज़ार इक्कीस को एक मीटिंग किया गया था, उसके द्वारा जो कैंडिडेट जो presently Covid health care facility में गवर्नमेंट या प्राइवेट किसी भी सेक्टर में काम कर रहे हैं, उनको फिजिकल वेरिफिकेशन करना था concerned C D M and P H Os के पास, जो कि superintendent and medical superintendent of college and director A H P G I C Cuttack with their original documents by nineteen June two thousand twenty-one for physical verification of same. जो अभी कोविड ड्यूटी में थे उनको फिजिकल वेरिफिकेशन के लिए अपने सारे डॉक्यूमेंट्स के साथ C D M, P H Os और जो superintendent of medical colleges and director A H P G I C Cuttack वहाँ रिपोर्ट करना था उन्नीस जून दो हज़ार इक्कीस तक।
जो किसी भी प्राइवेट या गवर्नमेंट सेक्टर में काम कर रहे हैं उनके लिए। तो जिस डेट को अब एक्सटेंड करने के regarding after careful consideration it has been decided कि अभी फ़िलहाल जो करंट सिचुएशन है कोविड नाइन्टीन का और उड़ीसा में हाल ही में साइक्लोन यस आया था, तो इन सब को ध्यान में रखते हुए बहुत सारा डिस्टर्बेंस हुआ है। तो इन सारे कंडीशंस को समझ के, स्टूडेंट्स की प्रॉब्लम को समझते हुए जो कमेटी है O S S C की, उन्होंने डिसाइड किया है कि तीस छः दो हज़ार इक्कीस तक इसको एक्सटेंड किया जाए, यानी तीस जून दो हज़ार इक्कीस तक एक्सटेंड किया जाए इसको। The appointing authority shall intimate another date for verification to each candidate who could not attend the verification on this scheduled date nor responded to the intimation. जिन्होंने पहले जो डेट आया था उस डेट पर रिस्पॉन्ड नहीं कर पाए, वो नहीं पहुंच पाए वेरिफिकेशन कराने के लिए, तो उन सबको फिर से डेट अलॉट करके उनको दोबारा से उनका फिजिकल वेरिफिकेशन, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराया जाए। For all other candidates who are presently working in COVID government and private COVID health facilities and those who are working in private hospitals, it has been decided for notification of a subsequent deadline after the pandemic situation comes down for physical verification of the documents. जो भी काम कर रहे हैं प्राइवेट और गवर्नमेंट सेक्टर जो कि कोविड फैसिलिटी के रिगार्डिंग चल रहा है, उनको भी एक notification जो कि डेडलाइन का है वो पेंडेमिक सिचुएशन ख़त्म होने के बाद जो आएगा उसके बाद फिजिकल वेरिफिकेशन के लिए प्रेजेंट होना है। You are therefore requested to intimate all appointing authorities accordingly. सारे जो अपॉइंटिंग अथॉरिटीज़ है उनको ये इंटीमेशन, ये सारा मैसेज फॉरवर्ड कर दिया गया है। यहाँ पे सिग्नेचर सात छः दो हज़ार इक्कीस का है और कॉपी है सारे superintendent, C D M, P H Os को, डायरेक्टर, इन सबको इन्फॉर्मेशन के लिए ये मैसेज कैरी फॉरवर्ड कर दिया गया है। और O S S C के वेबसाइट के लिए ये O S S C secretary को इन्फॉर्मेशन के लिए उनके पास एक कॉपी इसकी रखी गई है। तो ये थी notification O S S C का, जो कि extension in the date of document verification and biodata verification for the post of nursing officer O S S C की जानकारी। आशा करते हैं आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी यूजफुल हुई होगी और ऐसे ही वीडियोज़ को पाते रहने के लिए आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। हम आपके पास time to time updated information provide करते रहते हैं, कोई भी इन्फॉर्मेशन आपसे स्किप ना हो जाए। आपको ये कैसे करना है मेल के थ्रू और वो सब जो हमने पहले बताया था, हम उन सारे वीडियोज़ के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहे हैं, जहां से आप डिटेल notification जानकारी प्राप्त कर सकते हैं बिना किसी रुकावट के। पूरा वैलिड इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगा, उसके लिए हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वो सारे लिंक प्रोवाइड कर रहे हैं और O S S C के ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक, वेरीफाई वेरीफाइड लिंक वो भी हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं।
तो आशा करते हैं आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी यूजफुल हुई होगी। ऐसे ही अपडेट भरी इन्फॉर्मेशन भरी वीडियोज़ पाते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए, जिससे इन्फॉर्मेशन बाकी लोगों तक भी पहुंच सके, बाकी लोगों की भी हेल्प हो सके। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।